सबसे पहले तो मैं यह कहना चाहूंगी कि हमें लगता था कि प्राधान मंत्री मोदी जी का ही चीनी प्रेम सिर चड़ कर बोल रहा है और इसलिए चीनी ध्रिष्टता कर रहा है लेकिन अब पता चला कि इस अमर प्रेम कथा का एक तीसरा एंगल भी है यह त्रिकोणी अमर प् मोहबद का जो तीसरा एंगल है उस प्रेम कथा का वो अडानी जी स्वायम है एक लाइन मुझे याद आती है कोई बड़ा पुराना गाना है जो भी तेरा प्यारा हो मेरे दिल का तारा हो मेरे सिर का ताज मेरी अखियों का तारा हो और यही होता हुआ दिख रहा है हमें वो पूरी तरह से उस पर मालिकाना हक वो पूरी तरह से ओंड ऐक चाइनी जेशञरल एक चीनी व्यक्ति उसका ओनर है उसका मालिक初 चोटे से जखकन से मेरे पूरे कपड़े मांग जाते आहें तेरी ज्खसे नेख़ पूरे कपड़े साफे नाम एट सोल्रिज Ladund Laithana है उस company का नाम है PMC infrastructure limited projects developing करते हैं यह यह चीनी nationalist के मालिक हैं लेकिन यह अडानी जी का सारा काम करते हैं सारे infrastructure projects में यह सब contractor है अडानी जी के और संबंद इतना गहरा है इस चीनी company से की इनका operation जो है वो अडानी जी के ही address से होता है हम यहाँ पर एक agreement भी लेकर आएं अडानी जी के ही office premises से इनका operation भी होता है यह चीनी national की मैं बात कर रही हूँ इस चीनी national के मालिक जो है है वो चांग चीन टिंग है चांग चीएंट टिंग इनको Maurice चैंग के नाम से भी जाना जाता है यह चाँ चूंग लिंग के पुत्र हैं और चूंग लिंग जो है वो तमाम अदानी कंपनियों में डिरेक्टर हैं और गौतम अदानी जी के भाई विनोध अदानी जी के अभिन्यक मित्र और सहीयोगी है व्यापारिक पार्टनर है तो एक चीनी कंपनी है जिसका हमने आपको नाम बताया चांग चूंग टिंग उसके मालिक हैं ये इनकी तस्वीर है ये मौरिस चिंग के नाम से भी जाने जाते हैं ये पीमसी के ओनर है इनका पीमसी पर मालिकाना हक है पीमसी तमाम इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोजेक्स करती है मैं कुछ प्रोजेक्स के नाम देश हित में तेरे इस छोटे से धकन से मेरे पूरे कपड़े महग जाते हैं तेरी जाक से मेरे पूरे कपड़े साफ हो जाते हैं आपके सामने रख देती हूँ रखने से पहले मुझे लगा एक दो पिक्चरे और दिखा दी जाएं ये अडानी जी चिर परचित अंदाज में मुस्कुराते हुए प्रेम कथा प्रेम संबंद निबाते हुए उस चीनी फर्म के मालिक के साथ खड़े आपको नजर आते हैं और ये नक्षो कदम पर तो साहब के ही चल रहे हैं जो जूले जूलते हैं पींगे बढ़ाते हैं साबर मती के तट पर मोदी जी की अमर प्रेम कथा का एक चेहरा ये भी है मोदी जी की चीन की अमर प्रेम कथा का एक चेहरा ये भी है जब वो नारियल पानी पीते हैं महाबली पुरम में शेहनाई सुनते वेश्ट्री और अंगवस्त्रम के साथ ये देखिए तो यही प्रेम कथा का त्रिकोड ये अंगल जो है वो अडानी जी निभा रहे है लेकिन थोड़ा सा इस कंपनी के बारे में बता दे ये जो कंपनी है ये अडानी जी के परिसर पर चलती है ये हम आपके शाथ शेयर कर लेंगे ये उनका लीज अग्रीमेंट है अडानी जी के परिसर पर ये कंपनी चलती है साथी साथ ये जो पी-े-म-सी कंपनी है इसका रिजिस्टर्ड ओमेल दो हजार 6 से दो हजार बारा के बीच जो कंपनी ने एन्वल रिटर्न भरा क्योंकि सब contractor थे तो annual return भी भरना था 2006 से 2012 के बीच annual return में Adani Group का domain नाम info at adani group.com इस्तमाल किया गया तो संबंद इतने गहरे हैं ये document आपके साथ share कर लेंगे ये सारे documents है return filing के जिसमें info at adani group.com का इस्तमाल किया PMC चीनी कंपनी में जिसके मालिक चांग चूंग लिंक के बेटे चांग चीन टेंग है मुंद्रा ओस्वा फूल जाडू शादी और ये दोनों ही लंबे चलेगे ओस्वा फूल जाडू ओस्वा हर रिष्टे का रखे खया अबष्ट गुजरात में दहेच ना पना पना तमिंग चीन भेना फिस आ यां में तों में इसी उह भी अदानी जी करते हों और वहाँ पर PMC उनका कॉंट्रैक्टर ना हो। पोर्ट में, कंटेनर टर्मिनल में, एर स्ट्रिप में, इलेक्रिसिटी में, रेलवे ट्रैक में कौन सा ऐसा काम है जो अडानी करते हो और उसमें इस फर्म का नाम ना हो। और इसलिए कुछ चीजें बतानी यहाँ पर जरूरी हैं। चीन ने हमारे 20 जाबाजों को मारा। चीन ने अतिक रमर किया है। चीन के चलते हम पेट्रोलिंग पॉइंट 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16 तक गश्ट नहीं कर पा रहे हैं। वो बफर जोन बन गए है। चीन तीन बार अरुण माचल प्रदेश में उन्होंने 11 जगहों का नाम बदला है। और हम मोधी जी की ऐसी कृपा है। अडानी जी पर चीन पर कि हम पहले तो चीन के साथ लगातार व्यापार बढ़ाते हैं। सो बिलियन डॉलर का व्यापार घाटा है। हम जाबाजों की शहादत का इंजाम ला आखे नहीं दिखाते हैं और उसके बाद अडानी को हम पूरी छूट ढेते हैं कि वो एक चीनी फर्म के साथ मिलकर इस देश के infrastructure में हस्तक करें। अगर ये राष्चे सुरक्षा को खतरा नहीं है, तो राष्चे सुरक्षा को खतरा रष्ट का रखत्य खतरा दूसरा और क्या है ये बताने की कृपा हमें कौन करेगा अगर ये एक anti-national activity अगर ये देश विरोधी गतिविधी नहीं है अगर ये राज विरोधी गतिविधी नहीं है तो राज विरोधी देश विरोधी गतिविधी क्या है This is absolutely anti-national You have a Chinese firm That is involved with various projects of Adani Some of them of strategic value to this country If this does not threaten national security Then what does And this is only happening और अब समझ में आ रहा है एक गाना था शिकार पिक्चर का पिक्चर का नाम भी सुनिये शिकार पर्दा है पर्दा पर्दे को रहने दो पर्दा जो उठ गया तो भेद खुल जाएगा और परत दर परत पर्दा उठता जा रहा है और भेद खुलता जा रहा है अब समझ में आया कि 19 जून को प्रधान मंत्री ने क्लीन चिट क्यों दी थी बिना पलक जपकाए जूट इस देश से क्यों बोला था कि कोई घुसा हुआ नहीं है क्योंकि अगर क्लीन चिट नहीं देते तो ये टिंग साहब अडानी जी के साथ मिलकर व्यापार कैसे करते इनकी कंपनी अडानी जी की प्रेमिसिस से कैसे चलती इनका हर इंफ्रास्ट्रक्चर में हस्तक्षेब कैसे होता और इसी लिए प्रधान मंतिरी ने अपनी चुपी नहीं तोड़ी है ना चीन पर ना अडानी पर क्योंकि ये परते दर परते अब खुलती जा रही है आप बचाना चीन को भी चाते थे आप बचाना अडानी को भी चाते थे असलियत ये है कि आपका मुखोटा आपका मास्क उतर चुका है 18-18 बार आप चीन से मिलते हैं बताइए क्या बाते होती हैं आपकी चीन अतिक रमड क्यों कर रहा है चीन जगहों का नाम क्यों बदल रहा है चीन के साथ आप व्यापार क्यों बढ़ा रहा है चीन को आप सबसे बड़ा व्यापार पार्टनर बनाते है और यहाँ पर लोगों की आख में धूल जोकने के लिए दो चार आप बैंड कर देते है क्या आज सवाल पूछना नहीं बनता कि जब चीन इतनी धृष्टता कर रहा है तो हम अडानी के हैं कौन से ज़ादा बड़ा सवाल इस समय देश के सामने दूसरा कौन सा है लगातार चीन उनके साथ वैपार कर रहा है एक चीनी कंपिनी इस देश के पोर्ट्स में इस देश के एरपोर्ट्स में इस देश के रेलवे ट्रैक में इलेक्टिसिटी ट्रांस्मिशन में तेरे इस छोटे से धकन से मेरे पूरे कपड़े महग जाते हैं, तेरी जाक से मेरे पूरे कपड़े साफ हो जाते हैं, गुसी हुई है, और सरकार को चिनता ही नहीं है, सरकार पता ही नहीं करना चाहती है, कोई जाच नहीं करना चाहती, औ और जो सवाल मेरे नेता पूछते हैं, वो सवाल तो लगातार दोहराया जाएगा, ये बीस हजार करोड किसके हैं, क्योंकि ये एक अमर प्रेम कथा है, मोधी, चीन और अडानी इसके मुख्य किरदार हैं, और ये टोटली अंटी नैशनल देश विरोधी, देश द्रोही अक् करते हैं.